हलो एन वैलकम बैक टू माई चैनल आज हम बात करेंगे धनूराशी वाले लोगों के लिए सजीटेरियस फायर साइन है आप आपकी करंट एनर्जी क्या कहती है और चैनल पर बने रहीएगा क्योंकि जल्दी ही मेल आ रही हूं आपकी येर लॉंग डीडिंग तो जार आपके लिए हम अकेले तुम वी हाव परस्पेक्टिव कार्ड हैंग्मेंड कार्ड है ये नाइट ऑफ वंड्स आई मेक डिसिजिएंस विद आउट प्रेशर एंड क्वीन ऑफ वंड्स ओके अटर गुंजन विश्व कर्मा अफॉर्मर एकेडमिशियन और नाव वरकिंग ये फ्री क्विज आपकी मदद करेगा ये जानने के लिए कि आपके लिए कैसा पार्टनर होगा एक परफेक्ट मैच ये क्विज आपकी मदद करेगा आपके दिल की गहराई में जहांक कर ये समझने के लिए कि आखिर आपके लिए एक पार्टनर में क्या मायने रखता है और ये कि आपको कौन सा साथी सूट करेगा, यानि आपके आदर्श साथी में कौन से गुण होने चाहिए। यही नहीं इस quiz के results पर हम quiz के बाद चरजा भी करेंगे और आपके love relations के लिए useful tips भी मैं आपके साथ share करूँगी। तो बस इस वीडियो के साथ दिये गए link पर click करें या WhatsApp करें मेरे office number 7424830300 पर और इस quiz को शुरू करें। आपका सच्चा प्यार एक click दूर है और अगर यह quiz आपको पसंद आता है और आपको लगता है कि इसके results आपकी मदद कर रहे हैं तो आगे आप मेरे webinar और मेरे courses में भी participate कर सकते हैं जो आपको आपके perfect match को मिलाने में बहुत मददगार साबित होगा। बने रही है मेरे साथ और चलिए शुरू करते हैं आज की reading दिखिए अगर आप एक लेडी हैं तो आप अगर आप एक लेडी हैं तो आपने फाइनल डिसाइड कर लिया या मेल हो तब भी यस मेल हो तब भी लेकिन मेल की condition मुझे कुछ एक situation और भी दिख रही है अगर आप एक लेडी हैं तो आपने फाइनल डिसाइड कर लिया है कि अब वही करूंगी जिसमें मुझे मज़ा आ रहा है और यभी यह सेम लीडिंग आ रही है यह लगबग सेम लीडिंग आई थी अठीक है तो मतलब मैं वही करूंगी जो मुझे करना है और बस बहुत हो इसमें बहुत स्ट्रॉंग लेडी की वाइड मुझे आ रही है अगर आप खुद लेडी हो तो वह आप खुदी हो और अगर आप मेल हो तो फिर एक किसी एक लेडी का आपके ओपर बहुत गहरा इंफ्लूएंस पढ़ रहा है ठीक है आपके डिसिजन मेकिंग पर किसी मुझे लेडीज ही है तो हम इसको आपके लेडीज परस्पेक्टिव से ही बात करने वाली हूं देखिए इसके अंदर मुझे एक रिबैलियस एनरजी नजर आ रही है इस लाइक फाइनली फाइनली यू आउट ऑफ डाक नौ बहुत लंबे समय की डाक नाइट ऑफ दो सोल के बाद बहुत डाक पीरिट के बाद वो किसी में भी हो सकता है में बहुत लंबे समय से आप हेल्थ के लिए स्ट्रगल कर रहे थे अब ठीक है या फिर बहुत लंबे समय से आप फाइनेंस के स्ट्रगल कर रहे थे अब ठीक है या फिर बहुत लंबे समय तक जैसे लाइक यसे ते आइसे फिए चल आइसे थे रएंगे तो अबुशा थासे Yeah आप जैसे ऐसे बोलते ना कि तितली के पर निकल आए हैं यह उस तरह के अनर्जी मुझे आपर नजर आ रही है क्योंकि बहुत लंबे समय से कई ऐसा होता है कि जब किसी चीज को बहुत जादा लंबे समय दबा चुपा कर रखा जाता तो एक विसफोर्ट की तरह एक लावे क आपकी तरह वह चीज उभर के आ रही है तो वैस्ती बुझे आपके अंदर वह एनर्जी नजर आ ज़रा ज़ाला मुखी वाली एनर्जी लावा वाली अब मैं भी कुछ हूँ अब मैं भी कुछ करके दिखाऊंगा दिखाऊंगी तो थोड़ी सी इस एनर्जी का को कंट्रो करने की जरूत है क्योंकि ओवर हो रहा है थोड़ा जादा हो रहा है ठीक है बैलन्स बनाके रखिए आपकी लाइट साइड और आपकी शेडो साइड जो है वो कभी आप अपनी लाइट साइड से ओपरेट करते हैं तो आप ठीक हो जाते हो कभी एकदम से आपकी डार्क तो फिर आप वैसा बीएव करने लग जाते हैं जैसे कि एक दूसरे लोगों की जिंदी में खटकने लगते हैं आप अपने लेवल पर जब तक आप अपनी इस पावर को शो करें तब तर ठीक है लेकिन जब यह पावर आप किसी और लोगों पर दिखाने लगते हैं तो फिर वह चीज खटकने लगती होगी रइट कहीं ठोड़ा अभी healing वर क्या आपको और जुरूरत है अपने काफी सारा हील अपने आपको किया है अपनी काफिए डाकने से इसको आपने कंट्रोल गया है गाल काके है भू है के हैं अब्धे कि अधरे कंट्रोलρείitta करेफें के दो आप जण है तो आपको दोने के ज़रूरत है कि अलब मुझे एसा लगता है कि अपने पावर को इंजॉय करने के लिए कहीं की संसकारों को भी भूल जाना या फिर कहीं मर्यादा को भी भूल जाना या कोई बेसिक ड्यूटीज को भी भूल जाना इस तरह कि अगर आप कुछ कर रहे हो तो आपको थोड़ा सा देखने की जरूरत है आप अपने जॉव में अपने प्लेजर में इतने डूब गय हो कि आपके आस पास के लोग के बारे में क्या फील करें आपके बारे में क्या सोचरे साद typically नहीं करें और परवा करना भी नहीं जाते it's like that और आपको इस समय में आपकी वो एनरजी है कि जिसको मेरे साथ आना है आए जिसको ना आना है वो ना आए मैंने ये रस्ता चुन लिया है मैं इसी पर जाने वाला हूँ जिसको इसमें एक्सेप्ट करते हैं वो मेरे साथ चले ना चले तो मैं अकेला ही ठीक हूँ इस तरह का आपका ये एटिट्यूड यहां पर उनको शो हो रहा है इस एटिट्यूड की वज़े से मेभी आपका अपने स्पाउस के साथ जगड़ा सेप्रेशन हुआ या परिवार वालों से जगड़ा हुआ हो सेप्रेशन हुआ हो या वर्क प्लेस पर गुटबाजी होके आपको मनला आपने ही छोड़ दिया हूँ या आपने बुला आई डोंट केयर लाइक उस तरह का कुछ ठीक है मदब जहां भी कहीं आपको ऐसा लग रहा था कि ये परसन मेरे अगेंस जा रहा है ये लोग मेरे अगेंस जा रहे हैं उन्हों आपने उनको एकदम से छिटक दिया अपनी लाइफ से और आप मैं अकेले मैं अपने आप में मस्तू मैं कर लूँगा मेरे हिसाफ से इस तरह की मुझे इसके अंदर वाइब जा रही है जैसा मुझे लगता है कि बहुत लंबे समय से आप इसमें दबाए गए हो लोगों के दोरा दबाए गए हो और अब वो रिबैलियस जो आला मुखी वाली एनर्जी आपके अंदर मुझे दिख रही है तो अच्छी बात है पैशन के साथ वर करना अच्छी बात है अपने खुद के लिए हैपी डिसीजन्स लेना अच्छी बात है अपने आपको आगे रखके दूसरों के लिए ना सोचे भी ना अपने गोल्स की तरफ नॉन स्टॉप बढ़ना भी अच्छी बात है मुझे सब कुछ यहां पर अच्छा ही दिख रहा है लेकिन इसमें कुछ ऐसा है जो कि ज्यादा हो रहा है जो कहीं ने कहीं आपको बाद में जाकर कहीं प्राब्लम ना क्रियेट कर दे मुझे ऐसा क्यों लग रहा है इसको हम एक बार चेक करना चाहेंगे बहुत ज्यादा जोस रुटसा में बहुत आगे दोड़ने के चक्तर में कहीं आप अकेले ना हो जाओ ऐसा मुझे आपके लिए लग रण छोड़ एट ओफ कप्स हां क्योंकि लोग आपको क्योंकि अभी तो आपको लग रहा है कि आप लोगों को छोड़ कर आगे बढ़ रहे लेकिन कहीं एक सिचुशन में ऐसा ना हो जाए कि आपको लगे कि अरे दूर द वह मैंने बुला ना जैसे की कभी तो एसा होता सेर को सवा सेर मिलता ही है तो आप लोगोंको छोड़ कर आए हो या आप необходимоं को आउट रैपर करने में बहुत अक्छा लग रहा है कि फाईनली पावर मेरे पैर मेरे हाओ मैं मैं इसको चाह शैया दूआधा दू तुम चले जा है ना लेकिन कभी यह चीज आपके ओपर उल्टी पड़ सकती है तो इसका आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा कुई आफ कप्स इस इमोशनल आपको इमोशनल बैलेंस की जरूरत है आप पैशनेट हैं आप अकेले सब कर सकते हैं आप बहुत पावर में ह साथ में बैलेंस करने की जरूरत है ऐसा मुझे आपके लिए लग रहा है इस साथ लेके चलने की जरूरत है आपको लोगों को कम सकम उन लोगों को जो कि आपके बुरे समय में भी आपके साथ रहे आपके जो आपके अच्छे बुरे हर समय में आपके साथ रहे उन लोगों तो आपके साथ रहे हैं आपके सबसे लोगों को भी अगर आप इस अपनी अरोगेंस दिखा रहे हो तो आपको थोड़ा सा सोचने की जरूरत है तो अतब आपकी जो पावर है न वह एक कम्प्लीट पावर आप मतलब वर्क प्लेस पर आपकी पावर दिख रही है सब जगे आपकी पावर दिख लेकिन कहीं न कहीं आगे जाके आप इमोशनली ड्रेन हो सकते हो या उन लोगों स पर करिंड़ आपनी पावर के समय में भी आप उन लोगों के हो उन लोगों को साथ बनाके रहा है तो पता है दत्राश ज्यसी स्तीति हो जाएगी कि जब वो पावर में आया था तो उसको अपने बेटों के से वा कोई नज़र नहीं आया और एक समय ऐसा है कि उसका एक भी बेटा बचा नहीं था कॉश्यस एनर्जी आपके लिए द्रूराशी वाले लोग मुझे समझ में आ रही है टेक वाट रेजनेट अगर आपको रीडिंग आपको रेजनेट नहीं करती है तो इस एनर्जी है जैसी निकल कराई मैंने आपको एस सज बता दी थैंक यू वेरी अब है जरूरी मकसद मेरा भी यही था कि मैं कब मैं इस चीज के लिए मुझे घुझन शाबाशी दे और मैं पूछ रहे हूं कि तुम हैपी तो हो ना मिने यह चीज कि क्या वो लाइन के बाद में कुछ प्रोग्रेस कर पाई घुझन से मुझे यह सुनना था गाइडेंस क अबाशी ही थी नहीं कि अपनी नौकरी में परिशान थी अपने स्वास्त से समस्याओं से जूज रही थी तनाव में रह ती और परस्टेल रिलेशंस में शांती बनाने के असफल प्रयास करती रह धी थी उच्छ शिक्षा और अच्छे आर्थिक बैग्राउंड के करती थी कि मैं एक बहतरीन लाइफ जीना चाहती हूं जिसे सब कुछ मेरी पसंद का हो सब कुछ मेरा तय किया गया हो और एक दिन शायद मेरी प्रार्थना सुन ली गई और अचानक मेरे ध्यान में और बाहर की दुनिया में भी ब्रम्हान्द के रहस्य जैसे मेरे सामने खु मेरे हाथ लगते चले गए छिर क्या था रिसर्ट तो मैं पहले से थी ही खुद पर ही एक्सपेरिमेंट्स करने लगी जैसे जैसे सफलता के सूत्र मेरे हाथ लगते जाते थे खुद पर applies करती जाती थी और देखती थी संतुष्ट और बहुत आनंद में आफसरों की कोई कमी नहीं थी मेरे पास और बंधी-बंधाई जिंदगी और बंधी-बंधाई नौकरी की बेडिया भी मेरे हातों और पैरों में से खुल चुकी थी और सारी दुनिया का प्यार, नाम, पैसा, शोहरत, सब कुछ मिलने ल को अपने बेस्ट वर्जन में कनवर्ट किया, उनको व्यवस्थित करके अपना एक कोर्स बनाया, स्पिरिच्वल हीलिंग कोर्स, इस कोर्स को पिछले एक साल में सौ से भी कहीं अधिक लोगों ने अपनाया है और इसका लाब ले चुके हैं, अपनी परिशानियों से बाहर निकल कर आज एक खुशनुमा मन चाही जिन्दगी जी रहे हैं, जिनके रिव्यूज आप रोज पढ़ते हैं, हीलिंग कोर्स के एडवांस वर्जन को भी अब में आप लोगों के लिए ओपन कर रही हैं, क्योंकि कोरोना के बाद लोगों को जरूरत है इसकी, तो अगर कोर्स को यदि आप पूरा कर लेंगे, तो गैरंटी देती हूं मैं आपको, कि आप अब की तरह नहीं रहेंगे, बलकि एक बहतरीन जीवन में प्रवेश करेंगे, जीवन की अब तक की बेस्ट टाइम लाइन पर जंप करना चाहते हैं, तो आज ही रजिस्टर कीजिए अप अपनी ट्रास्फर्मेशनल जर्मी, अपना बेस्ट वर्जिन बनने के दिशा में पहला कदम, वाट्सअप कीजिए मेरे ओफिस नमबर 7424830300 पर आज ही, पारस होता है, मैं में एक तरीके से पारस हैं, और जैसे ही उन्होंने हम ये टच किया हम से जूड़ी, वालब हम उन अपनी की एंजल है, इश्वर ने उन्हें चुना है कि जिस चीज को हम नहीं देख पा रहे हो हमें दिखाए, और हमारा रास्ता सुगम करें, तो आप सब लोग वहां जाएं, आप उनका कोर्स लें, और लेने के पहले आप देखें, आप उनसे रीडिंग कराएं, और उन्हें ऐसा मेंटार दिया, ऐसा वीडियो को देख रहे हैं, या जिन तक यह पहुँच रही है, तो अगर आप भी अपने लाइफ में कहीं ऐसा स्टक फील करते हों, और चेंजेज लाने की कोशिश कर रहे हैं, पर चेंजेज आप लान ही पा रहे हैं, तो आप अगर आप जो भी इस कोर्स के लिए आप जो भी फी पे करेंगे, आप मैं इतना तो पूरे विश्वास और दावे के साथ यह कहूंगी, कि आप जो भी इस कोर्स से आपको बेनिफिट मिलेगा, वो इस फी के मुकाबले कई गुना जादा होगा, मैंने बहुत अच्छे लो मैं मंतरा लाए मुंबे में सेक्षिन ओफिसर, होम डिपार्टमेंट में काम करती हूँ, मैं का जो मैनिफेस्टेशन कोर्स है, तो उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है, क्योंकि मैं इसमें जो टेकनिक सिखाती है, वो स्टेप बाइ स्टेप सिखाती है, और हमारे जो मै मेरे बहुत दिनों की और मैं को बहुत बहुत थैंक्स कहना चाहूंगी जिनकी गाइडेंस और ब्लेसिंग से मेरी लाइफ में बहुत पॉजिटिव जेंजेज आए और मैनिफेस्टेशन चालेंज प्रोग्राम जॉइन करने के बाद मेरे को बहुत फाइनिशल बेनिफेट् और अंदर से अब बहुत शांती कानुभव करती हूं बिकॉज ऐसा लगते से सारे सवालों के जवाब मुझे मिल चुके हैं जो बहुत प्रोग्राम जॉइन करना चाहते हैं क्योंकि डेफिनिटली इससे हमारी लाइफ में बहुत मेजर ट्रांसफोरमेशन आते हैं तो आई जस्ट कनवे माई बेस्ट विशेस तो आल उफ यू गद्ब्लेस यू चाहती थी कि एक रेडिंग मैं उनसे किसी तरीके से ले सकूंँ और ये संभव हो सका और मैंने मैं से रीडिंग भी ली और जब मैं उनसे मिली हुना तो वाई नेचर और कितना सपोर्ट करती हैं वह अपने सारे कंडिडियोर्ट को एक एक का जवाब भी देती है पुछ प चाहिए जासा है तो आपके लाइफचेंज होनी ही ओनी और अब है जो कॉनफिडेंस हमारे अंदर आया है वो शायद अब ने अंदर पहली नहीं था पर अभी इस स्टार्टिंग है इस से भी जाड़ा कॉनफिडेंस जो है वो आएगा है मैंम के मैनिफस्टी बेसीन को से जोड़ करके बहुत खुशो अगर आप अपनी जिंदेगी में समस्याओं से ग्रसित हैं और आपको लगता है कि आपको एक प्रॉपर टेरो गाइडेंस या स्पिरिच्वल हीलिंग की जरूरत है तो आप मुझसे एक पर्सनल सेशन ले सकते हैं साथ ही आप मेरे बनाए हुए स्पिरिच्वल हीलिंग कोर्स का उप्योग करके भी अपने माइंड बॉड़ी और सोल को अलाइन कर सकते हैं वाटसेप कीजिए मुझे 7424830300 पर आज ही सही सकारात्मक उप्योग से आप पा सकते हैं अपनी मन चाही जिन्दगी इन करिश्माई रंग बिरंगे पत्थरों और इन खुशबुदार तेलों को कम मत समझे अगर आपने अभी तक इनका उप्योग नहीं किया है तो निश्यत तोर पर आप नुकसान में हैं कुस्टल और असेंशल ओइल्स की जटल जामिती रासाइनिक सरेशना और विशिष्ट अनुसंगठन इनको इतना शक्ति शाली बना देता है कि अपने धारन करने वाले पर निश्चित तोर पर ये सकारात्मक प्रभाव डालते हैं इसे निकलने वाली सकारात्मक उर्जा तरंगे आपकी शारिविक और मांस्तिक तंत्र को संतुलित करती हैं आपके उर्जा चक्रों के ब्लोकेजिस को खोलती हैं और आपके उर्जा चक्रों को संतुलित करती हैं ये energy waves आपके स्नायू आपके तंत्री का तंत्र और और आपके पूरे शरीर पर एक सकारात्मक प्रभाव डालती है आपके शरीर में रासाइनिक संतुलन लाती है और जिसके प्रभाव से आपके जीवन में बहतरीन परिवर्तन होते हैं आप खुद महसूस कर सकते हैं आपकी आंत्रिक उर्जा को सकारात्मक रूप से बदलकर ये आपके जीवन के बाहरी अनुभवों को भी पॉजिटिवली इफेक्ट करने लगते हैं आप जादा शान और खुशनिमा अनुभव करते हैं और इसका सीधा संबंध आपके संबंधों पर पढ़ता है और आपके जीवन के अनुभ पहलों पर भी इसका एफेक्ट साथ कोर पर देखा जा सकता है अगर आप क्रिस्टल और अरोमा ओइल्स को उनके प्राकृतिक रूप में उप्योग करें तो भी वे बहुत प्रभाव कारी होते हैं लेकिन अगर उनकी सही प्रोग्रामिंग की जाए अगर उनका एक्टिवेशन कर दिया जाए तो उनकी शक्ती कई बढ़ जाती है क्योंक प्रोग्राम और एक्टिवेशन की गुणवत्ता कई गुणा बढ़ जाती है और इससे आप के उप्योग करने पर आपकी चेतना कास्तर बढ़ता है और आपके जीवन का समझर विकास होने लगता है तो आई जानते हैं कि मेरे पास आपके लिए कौन-कौन से प्रोग्राम और अरोमा प्रोडक्स अविलेबल हैं और चुनिए आप अपने लिए सही प्रोडक्त और कवने के लिए और जादर जानकारी पराने के लिए वाट्सअप कीजिए मेरे ओफिस नंबर 7424830300 पर आज ही पुदर ने तो अपना जादू भरी दिया है इन रंग बिरंगे क्रि ये सही प्रोडक्स आज ही परिस्टनल कंसल्टेशन दीजिए ये आपकी डिस्टीनी है ये आपका सूल परपस्स है ये आपका एक लाइख का जो मिशन है वो है बंगे हिम्मद कर कर दो होगए उसके लिए मैं पुर का पुरष्ठ रे देती हुँ अपने गुरू को इто गठिन राह पर हम बनेंगे एक दूझे का सहारा उजाले कियो ले चले उजाले कियो चले पथे को सुने से जहां पे तूरज साम जाला मिट जाता है सब के जीवन का अधेरा काला सद रंगी सपने है जो हाखों में सच हो जाए हम सब आगे बढ़ते जाए तभी नहीं घबड़ाए अपनी मंजिल पालेंगे हम पाके साथ तुम्हारा आशाओं के आसमान में चमके बनके सितारा हुजाले की ओर ले चले हुजाले की ओर हुजाले की ओर ले चले हुजाले की ओर